ભારતમાં તમે જ્યારે પણ tennis તમને દિમાગમાં આવશે ત્યારે દિમાગમાં સૌથી પહેલાં આવશે સાનિયા મિર્ઝા. પણ તમને કદાચ એ ખબર નહીં હોય કે ઇન્ડિયાની સિંગલ્સની women number one player Sania Mirza નથી. નંબર વન પ્લેયર છે અંકિતા રૈના. ડબલ્સમાં નંબર થ્રી પર છે અંકિતા રૈના, જે ડબલ્સ રેન્કિંગમાં સાનિયા મિર્ઝા નંબર વન પર છે. અંકિતા રૈના કે જેઓ સતત પાંચમી વખત ફેડ કપ માટે ક્વોલિફાય થયા છે, તો આવો સીધી તેમની જ સાથે વાત કરીએ. અંકિતા, कंसेक्यूटिव फिफ्थ टाइम आप फेड कप के लिए क्वालिफाई हुए, कैसा लगता है?
काफ़ी खुश हूँ मैं। सबसे पहले तो अ, भगवान को अ, मैं मतलब शुक्रगुजार हूँ because I think सबका ड्रीम रहता है अपनी कंट्री के लिए खेलना और मैं काफ़ी लकी हूँ, मुझे फिफ्थ टाइम कॉन्जिक्यूटिवली ये मौका मिल रहा है एंड ऑफ कोर्स मेरे पेरेंट्स और कोच का जो सपोर्ट रहा है अभी तक यहाँ पहुँचने में and even Sports Authority of Gujarat जो uh, मुझे हेल्प करते हैं, तो काफ़ी खुश हूँ मैं और मोटिवेटेड हूँ and I am ready for the challenge.
Fed Cup की अगर बात की जाए तो Fed Cup mostly women's tennis का वर्ल्ड कप माना जाता है और आप फिफ्थ टाइम उसमें खेलने जा रहे हो, तो फेड कप कितना टफ टूर्नामेंट है अ, खेलने के लिए?
हम अभी इंडिया ग्रुप वन है, ग्रुप वन में है, एशिया ओशियाना ग्रुप वन, और इसमें एट कंट्रीज़ रहेंगी जिनमें से जापान, कज़ाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, कोरिया और ये सब टीम्स रहेंगी। तो मुकाबला काफ़ी टफ रहेगा, but I think we are ready for it और मैं काफ़ी कॉन्फिडेंट हूँ मेरा अभी जो परफॉर्मेंस रहा है ये साल में और इवन सानिया मिर्ज़ा वहाँ होंगे तो काफ़ी हमारी अच्छी टीम है।
ये साल में आपने बताया आपका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा, तो कोई ऐसी अचीवमेंट जो आपने अ, इस साल ली हो जो बहुत बड़ी अचीवमेंट हो?
हाँ, एक तो जो डब्ल्यू टी ए इवेंट्स होते हैं जो ग्रैंड स्लैम के जस्ट एक लेवल बाद होते हैं, उनमें अ, मुझे एंट्री मिली और मैंने पार्टिसिपेट किया qualifying as well as main draw events में। और चाइना में जो I T F का फिफ्टी थाउजेंड डॉलर का इवेंट था उसमें मैंने डबल्स टाइटल लिया। So that was very big achievement for me and yeah.
अ, एक बात आपको अंकिता पूछना चाहूँगा, हाल ही में एक फिल्म आई है अ, कुश्ती से रिलेटेड दंगल, उसमें आमिर खान ऐसा बोलते हैं कि एक खिलाड़ी तो देश के लिए खेलता है लेकिन देश खिलाड़ी के साथ नहीं रहता। तो आप क्या कहना चाहेंगे tennis में अ, किस तरह के इम्प्रूवमेंट्स की ज़रूरत है ज़रूरत है गवर्नमेंट में कि ताकि प्लेयर्स को ज़्यादा मोटिवेशन मिले, ज़्यादा सपोर्ट मिले?
I think हमारी जो गवर्नमेंट है इंडिया में, उन्हें जो Sports Authority of Gujarat sports का जो मॉडल है गुजरात में स्पोर्ट्स का, तो उन उनको वो फॉलो करना चाहिए। I think जो जैसे हमारी शक्ति दूत योजना जो स्टार्ट हुई थी अराउंड 2014 में और उससे जो प्लेयर्स को सपोर्ट मिल रहा है काफ़ी स्पोर्ट्स में, I think it is very important for the to nurture a player और uh, जो ग्रास रूट लेवल से अगर प्लेयर्स को सपोर्ट मिलेगा तो काफ़ी ज़्यादा लोग आएंगे स्पोर्ट्स में।
तो स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ गुजरात तो अच्छा कर रहा है, आपकी बातों से ये मालूम होता है। एक बात मैं ये आपको पूछना चाहूँगा, आप ज़्यादातर इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स में इंडिया के बाहर खेलती रहती हैं, मतलब इंडिया में आप बहुत कम होती है, गुजरात में बहुत कम होती है, लेकिन आप खेल तो गुजरात के लिए ही रहे हैं, तो जब आप जीतते हैं कोई टूर्नामेंट तो इवेंचुअली तो गुजरात का ही नाम ऊपर आता है, तो कैसा लगता है?
ऑफ कोर्स काफ़ी प्राउड फील होता है। मैं मेरा born and brought up Gujarat में अहमदाबाद में ही हुआ है, इवन के मेरी स्कूलिंग, तो uh, वो प्राइड वाली फीलिंग हमेशा रहती ही है कि दिल से तो मैं गुजराती ही हूँ। और लास्ट ईयर भी 2015 में जो नेशनल गेम्स हुए थे केरला में, तो तब वहाँ भी मैंने गुजरात को रिप्रेजेंट किया था और तीनों इवेंट जो थे सिंगल्स, डबल्स और टीम इवेंट जो था, तीनों में गोल्ड मेडल मिला था। तो I think it was a very proud moment for me.
तो Ankita, thank you very much हमारे साथ बात करने के लिए और best of luck Fed Cup के लिए।
Thank you.
તો આ હતા અંકિતા રૈના કે જેઓ ફેડ કપમાં રમવા જઈ રહ્યા છે સતત પાંચમી વખત. બાર ફેબ્રુઆરીથી આ ટુર્નામેન્ટની શરૂઆત થાય છે અને ગુજરાત અને દેશ એવી જ આશા રાખશે કે અંકિતા રૈના ભારત માટે જીતીને આવે. કેમેરામેન મલય દવે સાથે યશ મોદી, ABP Asmita, અમદાવાદ.